bihar daroga mains exam 26 अप्रैल को होनी है। क्या इस डेट को आगे बढ़ाए जाएंगे या नहीं बढ़ाए जाएंगे, इसके ऊपर हम लोग आज इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं। बहुत सारे कमेंट है, कुछ कमेंट है, साथ में जिस ग्रुप में आप चले जाओ या किसी भी फेसबुक ग्रुप में चले जाओ, वहाँ पर इसी बात पर चर्चा हो रही है, क्या Mains Exam के एग्ज़ाम डेट आगे बढ़ाए जाएंगे या नहीं बढ़ाए जाएंगे, इसके ऊपर। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। मैं हूँ अविनाश कुमार। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल आइकन में क्लिक करके नोटिफिकेशन को इनेबल कर दें, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करना भी जरूरी है तो वीडियो को शेयर भी करें। चलिए इस पर बात करते हैं। यदि अभी तक देखें कोई अपडेट है कि नहीं bihar si exam के एग्जाम डेट बढ़ाने के ऊपर, तो bihar bpssc के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आते हैं तो ऐसा कुछ भी अपडेट आपको नहीं देखने को मिलता। जो भी अपडेट है लास्ट अपडेट 24 मार्च को की है, पर ऐसा कुछ अपडेट नहीं है नोटिस में एग्जाम डेट आगे बढ़ाए जाते हैं, पोस्टपोन किया जाता है। अब बात करते हैं एग्जाम डेट के ऊपर पोस्टपोन होने की कितने संभावनाएं रहेंगे। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, जो लोग Mains Exam देने की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो अपनी पूरी तरह से 100% Mains Exam के प्रिपरेशन में फोकस करें। यदि क्योंकि आपका एग्जाम जो होना लास्ट सत्ताईस ट्वेंटी सेवन अप्रैल को होना, यदि यहाँ पर देखें जो सेकेंड स्टेज में कंट्रोल हो जाते हैं काफ़ी हद तक, तो आपको ये ट्रेन बसेस नॉर्मली चालू हो जाएंगे, तब जाकर आप एग्ज़ाम आसानी से दे पाएंगे। पर यदि यहीं पर जो सेकंड स्टेज में अभी हम लोग कोरोना वायरस की वजह से हैं, जो सेकंड स्टेज में फैलने की जिसका स्रोत यानी कहने का मतलब सेकंड स्टेज वो स्टेज होता है जिससे डॉक्टर को या गवर्नमेंट को ये पता नहीं होता ये मरीज को कैसे कोरोना वायरस संक्रमित हुआ है। तो सेकंड स्टेज में अभी है ये ज़्यादा भयावह स्थिति पैदा ले लेते तब डेफिनेटली आपका एग्जाम डेट पोस्टपोन होगा। पर ये सब फ्यूचर की बात है, तो फ्यूचर डार्क होता है हमेशा, तो इस चीज़ को आप सिर्फ अनुमान लगा कर ना चलें कि एग्ज़ाम पोस्टपोन हो सकता है। तो यहाँ पर मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि आप एग्ज़ाम को देखते हुए आपका छब्बीस अप्रैल के ही एग्ज़ाम को मानकर अपने प्रिपरेशन अपनी तैयारी करें। पर एग्ज़ाम पोस्टपोन होने के पूरे संभावना रहेंगे, एग्ज़ाम डेट आगे बढ़ सकते हैं, पर ये कंफर्म कहना कि एग्ज़ाम डेट बढ़ जाएंगे ये गलत हुआ, क्योंकि आपके प्रिपरेशन की सवाल है। यहाँ पर Mains Exam बहुत इंपॉर्टेंट एग्ज़ाम है आपके लिए, यहाँ पर स्कोर करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर आप ध्यान रखें किसी भी अफवाह पर, जो भी सोशल मीडिया पर एग्ज़ाम डेट को आप बढ़ाने के ऊपर यदि कोई कमेंट कर एग्ज़ाम डेट बढ़ गए, या किसी भी यूट्यूब चैनल पर आप देख रहे हैं कि एग्ज़ाम डेट बढ़ा दिए गए, उस पर ध्यान ना दें, सिर्फ अपने Mains Exam के प्रिपरेशन के ऊपर फोकस करें। थोड़ा सा भी अच्छा स्थिति होता है तो आपकी एग्ज़ाम Mains Exam ले ली जाएंगे, कोई पोस्टपोन करने की संभावना बहुत कम और रेयर रहेंगे। तो क्योंकि यहाँ पर टारगेट जो रखे गए हैं सुप्रीम कोर्ट की, सॉरी हाई कोर्ट के आदेश के हिसाब से, bihar पटना हाई कोर्ट के आदेश के हिसाब से अगस्त 2020 तक इस बहाली प्रक्रिया को पूरा करना है। तो ये भी एक रीज़न है, पर एग्ज़ाम डेट बढ़ भी सकते हैं, ऐसा कहना गलत नहीं है जो लोग कह रहे हैं कि एग्ज़ाम डेट बढ़ेंगे, पर ये सब चीज़ समय पर क्या डिपेंड करता है। ये चीज़ आपको मिड अप्रैल तक सब कुछ संभल नहीं जाते हैं तब तक डिपेंड करता है। यदि नहीं संभलते तब डेफिनेटली एग्ज़ाम डेट ही आपके आगे बढ़ेंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही, और अपना फोकस, मेन फोकस जो रखें मेंस एग्जाम के प्रिपरेशन के ऊपर रखें, ज़्यादा कुछ चीज़ों पर ध्यान न दें। जो सिलेबस है, जो ये आपने प्रीवियस ईयर प्रश्नों से समझा, जिस चीज़ को आपने प्रीवियस ईयर प्रश्न को आपने यदि बार बार सॉल्व किया है तो आप एक चीज़ तो क्लियर है आपको क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, ये आप जानते हैं। ये चीज़ जानते हैं तो डेफिनेटली आप हाईएस्ट स्कोर करेंगे Bihar sub inspector mains exam में। तो ये चीज़ आप ध्यान दीजिए। यदि अभी तक आपने ये चीज़ नहीं किया तो आपके पास समय है एक मंथ, बस उन्हीं टॉपिक को ज़्यादा कवर कीजिए जो मेंस एग्जाम में बार बार पूछे गए हैं, bihar daroga प्रीलिम्स एग्जाम में बार बार पूछे गए हैं, उन्हीं टॉपिक को ज़्यादा कवर करें। तो चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही, और इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।